खूब खाऊंगा और खूब खाने दूंगा तो आपने सुना होगा, क्योंकि वो तो पिछले आठ साल से चल रहा है। पर खूब खाऊंगा और मरने दूंगा, ये एक नया भारतीय जनता पार्टी का स्लोगन है। और इस स्लोगन के तहत आज एक ऐसी घटना मैं आपके सामने रख रहा हूं जिससे पूरा देश विचलित हो गया। पर भारतीय जनता पार्टी जो हर बात पे पंद्रह मिनट में प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है, अभी तक उनका कोई वक्तव्य नहीं आया। और मुद्दा है उन्हीं का कार्यकर्ता, भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता संतोष पाटिल, उसने फांसी का फंदा लगाने से पूर्व एक डाइंग डिक्लेरेशन दिया है, जिसे भारत के कोर्ट भी, क्योंकि मृत्यु के समय हमारे धर्म में भी और हमारे न्यायालय में भी जो लिखा जाता है उसको सत्य माना जाता है। संतोष पाटिल जो कि बीजेपी का कार्यकर्ता है, वो क्या लिखता है, मैं वो आपको पहले हिंदी में सुनाता हूं क्योंकि वो कन्नड़ में लिखा गया है। Shri K S Eshwarappa, minister rural development, मेरी मृत्यु के प्रत्यक्ष जिम्मेवार है। ये पहला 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 वाक्य है। एक भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता कह रहा है कि जो कर्नाटक में मंत्री है श्री के एस ईश्वरप्पा, जो कि ग्रामीण विकास और पंचायती राज के मंत्री हैं, वो मेरी मृत्यु के प्रत्यक्ष रूप से, सीधे रूप से जिम्मेवार है। तो पहला तो सीधा जिम्मेवारी, उन्हें मैक्सिमम पनिशमेंट देना चाहिए। ये दूसरा वाक्य है उस डाइंग डिक्लेरेशन का। ये निर्णय मैं अपने जीवन की सारी एस्पिरेशंस को खत्म करके आज कर रहा हूं, ये तीसरा वाक्य है। मैं सरकार, वो संतोष पाटिल जो भाजपा के कार्यकर्ता है, जो चालीस परसेंट कमीशन से ग्रसित हो गए थे, वो लिखते हैं कि मैं भारत के प्रधानमंत्री, कर्नाटक के मुख्यमंत्री और हमारे लिंगायत सीनियर लीडर श्री येदियुरप्पा से आग्रह करता हूं कि मेरे बच्चों का और मेरी पत्नी का ध्यान रखें।
मैं हाथ जोड़ के सबसे विनती करता हूं, सारे मीडिया के दोस्तों से विनती करता हूं कि जो संतोष और प्रशांत मेरे साथ यहाँ ट्रिप में आए थे वो मेरी मृत्यु के बिल्कुल भी दोषी नहीं है। मेरी मृत्यु के सीधे तौर पे दोषी K S Eshwarappa, minister rural development and Panchayati Raj है। अब इससे ज़्यादा प्रत्यक्ष प्रमाण भाजपा का स्वयं का वर्कर उनके स्वयं के मंत्री के ऊपर सीधा ये आरोप लगा रहा है कि वह इस चालीस परसेंट कमीशन की सरकार, चालीस परसेंट कमीशन, जो सुबह से शाम तक सिर्फ चालीस परसेंट कमीशन की बात सोचती है, उस चालीस परसेंट कमीशन की सरकार के कारण उसने हंसते हंसते फांसी का फंदे पे वो लटक गया। पर और प्रधानमंत्री जी, कर्नाटक के मुख्यमंत्री जी, देश के गृह मंत्री जी मौन साधे हुए हैं, कोई मतलब नहीं है उन्हें, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कौन आत्महत्या कर रहा है, किसकी हत्या हो रही है। इसलिए हमारी मांग है कि जो ये डाइंग डिक्लेरेशन होता है, जिसको धर्म के आधार पे भी, नीति के आधार पे भी और न्याय के आधार पे भी जिसे सत्य माना जाता है, उसे सत्य मान के अभी तक के एस ईश्वरप्पा गिरफ्तार क्यों नहीं हुए? कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने अभी तक आदेश जारी क्यों नहीं करे? वो क्यों चुप चुप्पी साधे हुए हैं? वो किसे बचाने की कोशिश कर रहे हैं? अरे उनके स्वयं के वर्कर आज फांसी के फंदे पे चढ़ रहे हैं और मुख्यमंत्री अपने मंत्री को बचाने का प्रयास कर रहे हैं। हमारी मांग है कि के एस ईश्वरप्पा को तुरंत बर्खास्त किया जाए, पहली मांग। दूसरी, बर्खास्त कर उन्हें तुरंत गिरफ्तार किया जाए।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए T V one India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।